तो आज स्टार्ट करते हैं circular motion. Circular motion अब ध्यान से समझते हैं न्यू कॉन्सेप्ट। यार अभी हम लोग बहुत सारा एग्जाम्पल देखेंगे जिसमें कि किसी भी ऑब्जेक्ट का मोशन होगा सर्कल में। तो circular motion का मतलब क्या है? मोशन ऑफ ए बॉडी और motion of an object in a circular path. जैसे यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में देख सकते हैं कि बहुत सारे प्लानेट का मोशन है अराउंड स्टार और sun in a curve path. ये पूरी तरह से सर्कुलर नहीं है, इलिप्टिकल है। तो क्या इसको circular motion के कैटेगरी में रखेंगे? यहाँ पर प्लानेट का जो मोशन है एग्जैक्ट सर्कल नहीं होता है, वो सर्कल थोड़ा सा फ्लैटेंड होता है, यानी कि इलिप्स, इलिप्टिकल पाथ है। तो क्या इसके मोशन को circular motion के अंदर में स्टडी करेंगे? उसी तरह से एक और क्वेश्चन है, जैसे मान लो कि कोई भी ऑब्जेक्ट किसी ऐसे रास्ते पे जा रहा है, कर्व रात, कर्व पाथ पे कोई ऑब्जेक्ट ऐसे रास्ते पे जा रहा है, तो क्या इसके मोशन को circular motion बोलेंगे? Circular motion के अंदर में ही स्टडी करेंगे। और एग्जाम्पल से देखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि किसी सैटेलाइट का मोशन किस तरह का हो रहा है, देख रहे हो ना सैटेलाइट का मोशन। तो सैटेलाइट का भी मोशन हो रहा है, क्या उसके मोशन को भी circular motion के कैटेगरी में रख सकते हैं? या किसी एटम के अंदर में इलेक्ट्रॉन का मोशन देख सकते हैं कि एग्जैक्ट सर्कल में नहीं है, लेकिन कुछ इस तरह का मिलता जुलता रास्ता है, जैसे इलिप्स है या उस तरह का कुछ और रास्ता है, ट्रेजेक्ट्री है। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन का मोशन है, क्या उसके मोशन को भी circular motion के कैटेगरी में ही रख सकते हैं? यहाँ पर एक देख सकते हैं पेंडुलम। पेंडुलम का मोशन circular motion तो दिख रहा होगा। इस तरह के पेंडुलम को कौन सा पेंडुलम बोलते हैं? इस तरह के पेंडुलम को हम लोग बोल सकते हैं कोनिकल पेंडुलम। कोनिकल पेंडुलम, तो ये है कोनिकल पेंडुलम।
तो कोनिकल पेंडुलम और सिंपल पेंडुलम दोनों में क्या डिफरेंस है? सिंपल पेंडुलम में क्या हुआ कि अगर स्ट्रिंग है और उससे कोई ऑब्जेक्ट कनेक्टेड है और इस ऑब्जेक्ट को हम यहाँ से डिस्प्लेस कर दिए तो ये इस तरह से मोशन करेगा। तो इसके मोशन को हम लोग बोलेंगे सिंपल पेंडुलम। वो भी सिंपल का मतलब वहाँ पर कुछ और है, आगे पढ़ेंगे तो समझ में आएगा कि जब इसको हम लोग थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट देंगे तो ये सिंपल पेंडुलम कहेंगे इसको, ठीक है। और अगर लार्ज एंगल के लिए डिस्प्लेसमेंट दे रहे हैं तो ये सिंपली पेंडुलम बोलेंगे। तो किसी पेंडुलम का मोशन अगर ऐसा होता तो ये पेंडुलम का मोशन हो गया। अगर एंगल बहुत छोटा है तो इसको हम लोग बोलेंगे सिंपल पेंडुलम। और अगर हम इसी पेंडुलम को ऐसे सर्कल में रोटेट कर रहे हैं, एक कोण बनाते हुए, तो इसको क्या बोलेंगे? कोनिकल पेंडुलम, जो कि यहाँ पर एग्जाम्पल में देख सकते हैं कि पेंडुलम क्या है। पेंडुलम इतना एंगल बनाते हुए वर्टिकल से और ये हॉरिजॉन्टल सर्कल में घूम रहा है। पेंडुलम जो है, पेंडुलम का बॉब, ये पेंडुलम का बॉब हुआ, ये क्या है, हॉरिजॉन्टल सर्कल में ऐसे रोटेट कर रहा है तो एक कोण बना रहा है, तो इसके मोशन को क्या बोल सकते हैं? circular motion बोल सकते हैं। इसमें तो कोई डाउट नहीं है। यहाँ पे भी कुछ इस तरह का, यहाँ पे देख सकते हैं कार है सर्कुलर टर्निंग पे, एक सर्कुलर टर्निंग पे कार, ऑटो, इस तरह का किसी भी ऑब्जेक्ट का मोशन जो होगा वो ये भी circular motion है। तो motion of a car, motion of a car on circular turning, तो ये भी क्या है, circular motion है। यहाँ पे देख सकते हैं कि एक यहाँ पर ऐसा रास्ता बना हुआ है, रास्ता बना हुआ है और यहाँ पर ऐसा एक लूप बना हुआ है। तो यहाँ से किसी ऑब्जेक्ट को अगर हम स्लाइड करा रहे हैं तो ये आगे जा कर के इस लूप में, इस सर्कल में घूम रहा है, तो इसका मोशन भी circular motion का एग्जाम्पल हो गया है। यहाँ पर देख सकते हैं साइकिल जो हम लोग चलाते हैं डेली लाइफ में, साइकिल चलाते समय देखते हो कि जहाँ पे कोई सर्कुलर टर्निंग आता है, जनरली दो केस हो सकता है साइकिल चलाते समय, एक तो स्ट्रेट रोड, तो स्ट्रेट रोड पे जनरली हम लोग सीधा चलाते हैं, लेकिन जहाँ भी सर्कुलर टर्निंग होता है, गोलंबर आता है, तो हम लोग साइकिल को क्या करते हैं, जनरली झुका लेते हैं, बेंड करते हैं। किधर झुकाते हैं, किधर बेंड करते हैं, गोलंबर की तरफ कि उससे अपोजिट, गोलंबर की तरफ, सर्कुलर टर्निंग की तरफ अंदर की ओर साइकिल को बेंड करते हैं और बेंड करते हुए हम लोग साइकिल को सर्कल में घुमाते हैं। कभी-कभी देखते हो कि कोई बाइक वाला रेस लगा रहा है, तो जैसे ही वो सर्कुलर पाथ पे आता है, कर्व पाथ पे, तो बाइक वाला ओवरब्रिज पे जहाँ पे कर्व होता है, ये सब जो देखते हो कि रेसिंग में, तो बाइक वाला अपने आप को क्या करता है, वो बेंड करते आता है, वर्टिकल से दूर सड़क की तरफ बेंड करता है। ये सब करने से क्या बेनिफिट होता है, ये सब हम लोग पढ़ेंगे circular motion में।
अब बहुत सारा एग्जाम्पल है जिसमें हम लोग देखेंगे कि circular motion का कॉन्सेप्ट अप्लाई हो रहा है। तो bending of a cyclist on a circular turning, या क्या है एग्जाम्पल, किसका एग्जाम्पल है? circular motion का एग्जाम्पल है। तुम लोग सर्कस में देखते होगे बहुत खतरनाक टाइप का, जिसमें कि एक डेथ वेल है, मौत का कुआँ, डेथ वेल। डेथ वेल में जो हम अपना पिक्चर भी दिखाएँगे इसमें, अभी नहीं लाए हैं, अगले क्लास में दिखा देंगे जब डेथ वेल के क्वेश्चन को हम लोग स्टडी करेंगे उस समय। तो डेथ वेल का जो, जो देखते होगे मोशन, बाइक वाले का, कार वाले का, इतना आसानी से उन लोगों को इसको परफॉर्म करते हैं, जिससे कि लगता है कि उनके लिए बहुत सिंपल है, लेकिन ये बहुत ही हम लोग के लिए क्या है, टफ है। तो यहाँ भी इसका मोशन क्या circular motion के रूप में रख सकते हैं, इसके मोशन को हम लोग यहाँ पर भी circular motion के रूप में रख सकते हैं। कार अगले क्लास में चलेगा, अभी बाइक चलेगा, ठीक है। तो इस तरह का जितना भी एग्जाम्पल देखे, सारा एग्जाम्पल यहाँ पर देख सकते हैं कि motion on a circular path है। तो अब हम लोग स्टडी करते हैं circular motion का क्या मतलब है। circular motion का क्या मतलब है? circular motion का मतलब है motion, motion of an object, motion of an object on a circular, circular path can be called as a circular motion. Example के रूप में हम लोग देखें, कौन कौन सा एग्जाम्पल देख, सब नोट कर लो, कौन कौन सा एग्जाम्पल देखें। Motion of a planet around their sun, motion of an electron around nucleus, around nucleus.
Motion of a pendulum in a circle. Motion of a cycle car on a circular turning. ठीक है, बहुत सारा एग्जाम्पल बताए। और कोई एग्जाम्पल बताए थे? Motion of a bike in a death well, motion of a car, bike etcetera in a death well, motion of an object in a rotor etcetera, और motion of an object on any curved तो अभी तक जितना भी एग्जाम्पल देखे, किसी भी तरह का ट्रैक होगा, किसी भी तरह का ट्रैक, किसी भी तरह का रास्ता होगा, हर केस में ऑब्जेक्ट के मोशन को हम लोग circular motion के रूप में विजुअलाइज कर सकते हैं। इवन किसी प्रोजेक्टाइल का मोशन, प्रोजेक्टाइल का मोशन किस तरह के रास्ते पे होता है? पैराबोला पे होता है। उसके मोशन को भी हम लोग circular motion different different location पे circular motion के रूप में विजुअलाइज कर सकते हैं। तो किसी भी कर्व पाथ पे कोई ऑब्जेक्ट अगर चल रहा है, चाहे वो कर्व पाथ हो, इलिप्स हो, पैराबोला हो, इवन स्ट्रेट लाइन को भी हम लोग चाहें तो circular motion के रूप में विजुलाइज कर सकते हैं। तो कोई भी टेढ़ा मेढ़ा रास्ता होगा तो उसके मोशन को हम लोग circular motion के रूप में विजुलाइज करेंगे। अब समझते हैं कि सर्कल का क्या मतलब है। सर्कल के लिए दो चीज इंपॉर्टेंट होता है, एक चीज होता है उसका सेंटर और एक होता है रेडियस। तो हम लोग पहले इसको समझते हैं, सेंटर और रेडियस।
तो अभी तक तो सबके मन में आ चुका है कि circular motion में सारे तरह के मोशन को तुम विजुलाइज कर सकते हो। जितना भी मोशन कोई बोल दे तुम उसको circular motion के रूप में मान सकते हो। कोई स्ट्रेट लाइन भी क्या है, एक सर्कल का स्पेशल केस है जिसका रेडियस कितना है, इनफाइनाइट है। स्ट्रेट लाइन के मोशन को भी तुम circular motion के रूप में मान सकते हो कि उसका मोशन भी circular motion है in a circle of radius infinite. इसलिए हम बोले किसी भी तरह का मोशन किसी भी तरह के ट्रैक पे हर ऑब्जेक्ट के मोशन को हम लोग circular motion के रूप में विजुलाइज करेंगे। अब समझते हैं सर्कल का क्या मतलब है। सब नोट कर लिए ठीक से ना, जल्दी जल्दी नोट कर लेना है, ये सब सिंपल सिंपल बात है अभी। अब समझते हैं किसी सर्कल का रेडियस और सेंटर। देखो ये सर्कल है, सर्कल है, ये उसका क्या हो गया सेंटर, और ये हो गया उसका रेडियस, रेडियस हो गया सेंटर और रेडियस। अब हम लोग किसी कर्व पाथ को बीच में कोई भी बातचीत अभी कम से कम एक घंटा तक नहीं करना है, एकदम ध्यान से सुनना है, क्योंकि शुरुआत है, शुरुआत में ध्यान से फोकस लगा करके सुनेंगे तो आगे की चीज़ें बहुत ही आसान हो जाएँगी। अब हम लोग समझते हैं किसी भी कर्व पाथ के लिए रेडियस, रेडियस ऑफ किसी कर्व के लिए रेडियस की बात कर रहे हैं तो radius of curvature, curvature and centre of curvature, radius and centre of curvature of a curve. तो अगर मान लो कि कोई कर्व हम लोग कंसीडर किए, कोई ऐसा कर्व कंसीडर किए, ठीक है। अब इस कर्व के हर पॉइंट पे हर छोटे-छोटे पार्ट को हम लोग किसी सर्कल का हिस्सा मान सकते हैं। जैसे मान लो हम बोलते हैं कि ये सर, ये कर्व पाथ है। अब किसी समय में पार्टिकल इस जगह पे पहुँचा, इस जगह पे पहुँचा, तो इस जगह पे रेडियस क्या होगा और सेंटर क्या होगा। तो सोचो, ये ऐसा सर्कल सोचो जो ये लेंथ जो सोचा गया वो सर्कल का पार्ट माना जाए। जैसे ये सर्कल का पोर्शन हो गया, ठीक है, ये छोटा पोर्शन जो लिए वो इतने बड़े सर्कल का हिस्सा है। अगर बाकी सब कटा दो तो ये जो स्मॉल पोर्शन लिया गया एलिमेंट्री लेंथ, वो इस सर्कल का हिस्सा हो गया, इस सर्कल का पार्ट हो गया। तो इस जगह पे ये हो गया centre of the curvature at this point, और इसका रेडियस हो जाएगा radius of curvature of the curve at this point. लेकिन मान लो कि यहाँ पर बात करें, किसी पॉइंट पे तुम बात कर सकते हो, जैसे यहाँ बात की है, तो यहाँ पर जब हम बात करेंगे तो ये छोटा सा जो पोर्शन इसके आसपास कर लेंगे, छोटा सा पोर्शन, यहाँ पे जो छोटा सा स्मॉल पोर्शन लिया गया वो इस सर्कल का पोर्शन माना जाएगा, इस सर्कल का पोर्शन माना जाएगा। और इस सर्कल का सेंटर यहाँ पर है और रेडियस इसका ये है, ये मान लो आर वन है, ये are to है, ये सेंटर सी वन है और ये सेंटर सी टू है। तो हम बोलेंगे मान लो ये पॉइंट वन है और ये पॉइंट टू है, तो हम बोलेंगे कि पॉइंट वन पे radius of curvature R one है और centre of curvature C one है। पॉइंट टू पे रेडियस ऑफ कर्वेचर ये है और सेंटर ऑफ कर्वेचर ये है। मान लो कि इस पॉइंट पे हम बात करें, इस पॉइंट पे अगर बात करें तो यहाँ पर एक छोटा सा लेंथ लेंगे इसके आसपास है, एलिमेंट्री लेंथ, बहुत ही छोटा लेंथ, और ये छोटा लेंथ किसी सर्कल का हिस्सा माना जाएगा। जैसे मान लो कि हम एक सर्कल ड्रॉ किए हैं, ये सर्कल ड्रॉ किए हैं, ये स्मॉल लेंथ इस सर्कल का पोर्शन हो गया, तो ये हो गया इसका सेंटर और ये हो गया इसका रेडियस। मान लो कि ये रेडियस है आर थ्री, ये पॉइंट थ्री पर, और जैसे ये पॉइंट लिए, ये देख सकते हैं कि ये पॉइंट थोड़ा, ये, ये पोर्शन जो है ना थोड़ा सा फ्लैट ज़्यादा है और ये पोर्शन क्या है, नैरो है। अगर इस पोर्शन की बात करेंगे तो यहाँ पर जो एक सर्कल बनाएंगे, ये पोर्शन जो होगा इस सर्कल का पार्ट है, ये छोटा सा लेंथ लेंगे तो वही सर्कल का पार्ट है, तो यहाँ पर रेडियस क्या हो गया, ये हो गया। कौन सा जगह पे रेडियस ऑफ कर्वेचर बड़ा होगा, थ्री पर कि फोर पे? किस जगह पे रेडियस ऑफ कर्वेचर बड़ा होगा, थ्री पे ना। जो सरफेस जितना अधिक फ्लैट है उसका उतना ही बड़ा सर्कल बनेगा। और थोड़ा इसका बड़ा कर दो सर्कल, थोड़ा और अच्छे से फिट बैठेगा, अब और अच्छा हो गया, ठीक है। देख सकते हैं कि ये पोर्शन ज़्यादा फ्लैट है तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर बड़ा है, ये नैरो है तो इसका कम फ्लैट है तो रेडियस ऑफ कर्वेचर छोटा है। तो जब देखो पार्टिकल जब यहाँ पहुंचेगा तो इस सर्कल का circular motion माना जाएगा, पार्टिकल यहाँ पहुंचेगा तो इसका circular motion, यहाँ पहुंचेगा तो इसका circular motion, हर जगह पे अलग-अलग सर्कल का circular motion हम लोग मान सकते हैं। तो किसी भी कर्व पाथ पे अगर कोई ऑब्जेक्ट चल रहा है तो डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे उसका मोशन डिफरेंट डिफरेंट सर्कल का circular motion माना जाएगा।
तो रेडियस ऑफ कर्वेचर समझ में आ गया? रेडियस ऑफ कर्वेचर किसी कर्व का कौन सा रेडियस होगा? जो कर्व का स्मॉल लेंथ लेंगे वो स्मॉल लेंथ किसी सर्कल का पार्ट होगा, उस सर्कल का रेडियस कहा जाएगा radius of curvature of the curve. क्या बोल सकते हैं कि R three greater than R four, क्योंकि आर थ्री वाला जो रेडियस है वो ज़्यादा फ्लैट है, आर फोर का रेडियस का पोर्शन कम फ्लैट है।
ये तो बेसिक डेफिनेशन टर्म समझ गए। अब हम लोग समझते हैं कि circular motion में अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसके पास कौन-कौन सा acceleration होगा, क्योंकि ये तो सबको समझ में आ चुका है कि circular motion में अगर कोई ऑब्जेक्ट है तो उसका वेलोसिटी हर समय क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, यानी कि ऑब्जेक्ट के पास acceleration है। अच्छा ये बताओ, circular motion में हम लोग, अ, दो तरह का circular motion स्टडी करेंगे, एक यूनिफॉर्म और एक non uniform. Uniform circular motion और दूसरा नॉन यूनिफॉर्म circular motion, ठीक है। यूनिफॉर्म circular motion का मतलब क्या है, जिसमें स्पीड कांस्टेंट रहेगा।
और नॉन यूनिफॉर्म में क्या होगा? जिसमें तो वो दोनों चीज़ लिखना ज़रूरी हो गया ना, पर लिख लेते हैं, क्योंकि वहाँ से छोटा छोटा क्वेश्चन बन सकता है। Types of a circular motion. देखो circular motion दो तरह का होगा, एक होगा uniform circular motion, uniform circular motion, और दूसरा होगा non uniform circular motion. Uniform circular motion जैसे कि मान लो कोई ऑब्जेक्ट सर्कल में चल रहा है और ऑब्जेक्ट का स्पीड, ऑब्जेक्ट का स्पीड हर जगह पर कांस्टेंट है, हर जगह पर स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड भी है, स्पीड भी है, या स्पीड भी है, स्पीड भी है, इसको कौन सा circular motion बोलेंगे? यूनिफॉर्म। और स्पीड अगर मान लो कि डिफरेंट डिफरेंट पॉइंट पे डिफरेंट है, वी वन यहाँ पर वी टू, यहाँ पर वी टू, वी थ्री, यहाँ पर कुछ और हो गया, मान लो वी फोर हो गया, ये क्या हो गया? Non uniform. Uniform circular motion यानी कि जिसमें स्पीड क्या रहे, स्पीड रहे कांस्टेंट, और नॉन यूनिफॉर्म जिसमें स्पीड क्या हो रहा है, समय के साथ चेंज कर रहा है। तो non uniform circular motion speed changes, speed change कर रहा है, तो इसको क्या बोलेंगे? Non uniform. अब एक दो आसान आसान क्वेश्चन सबसे पूछ रहे हैं।
इस ऑप्शन में कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है? सी आंसर होगा। और कोई ऑप्शन? सारा ऑप्शन सही, नन भी सही हो जाएगा। कुछ लोग सब बोल रहे हैं तो सब में नन भी आ रहा है, यानी ए बी सी सही होगा। ए में कोई गलती किसी को लग रहा है? In a uniform circular motion velocity remains constant, वहां क्या लिखा हुआ है? स्पीड कांस्टेंट, वेलोसिटी का डायरेक्शन चेंज हो रहा है। स्पीड सब जगह कांस्टेंट है लेकिन डायरेक्शन सब जगह चेंज हो रहा है, यानी वेलोसिटी चेंज हो रहा है। तो स्पीड कांस्टेंट हुआ लेकिन वेलोसिटी हमेशा क्या होगा? चेंज होगा, चाहे वो किसी भी तरह के कर्व पाथ पे चला जाए। स्पीड कांस्टेंट हो सकता है लेकिन वेलोसिटी कभी कांस्टेंट नहीं हो सकता है। तो speed is constant but velocity vector changes, और इसमें तो स्पीड भी चेंज हो रहा है। तो पहला ऑप्शन क्या हुआ? In uniform circular motion velocity remains constant, ये ऑप्शन गलत हो गया।
In a uniform circular motion acceleration will be zero. जिसका वेलोसिटी चेंज हो रहा है उसके पास acceleration तो होगा ही, क्योंकि वेलोसिटी चेंज कौन करता है? acceleration. तो acceleration जीरो होने का बात ही नहीं है, तो ये भी गलत है। In a non uniform circular motion velocity must change, ये तो सही है। circular motion non uniform हो, यूनिफॉर्म हो, किसी भी तरह का हो, वेलोसिटी तो चेंज होगा ही, तो ये ऑप्शन सही है। तो ओनली सी इज करेक्ट. तो ध्यान रखेंगे यूनिफॉर्म का मतलब हम लोग यूनिफॉर्म का मतलब समझेंगे कौन सा चीज constant, speed constant, velocity constant नहीं है। चाहे circular motion किसी भी तरह का हो, वेलोसिटी ऑलवेज चेंजेज। तो समझे, किसी भी तरह का circular motion होगा तो वेलोसिटी तो चेंज होना ही है, क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रहा है। वेलोसिटी तो चेंज होगा ही क्योंकि डायरेक्शन चेंज हो रहा है। देख सकते हैं डायरेक्शन हर जगह पर चेंज हो रहा है तो वेलोसिटी चेंज हुआ, और जिसका वेलोसिटी चेंज हुआ उसका acceleration तो होगा ही, acceleration कभी जीरो नहीं हो सकता है। अब हम लोग समझेंगे कितने तरह का acceleration किसी circular motion में हो सकता है। कितने तरह का acceleration, acceleration in a circular motion. देखो जितना भी हम लोग एग्जाम्पल देखे circular motion में, सारे एग्जाम्पल में क्या चीज कॉमन दिखाई पड़ा? वेलोसिटी चेंज हो रहा है, लेकिन वो कॉमन चीज नहीं है। सारे तरह के circular motion में ऐसा कौन सा चीज है जो सबको कनेक्ट कर रहा है, सब में एक बात कॉमन है, जिसके लिए कि सर, जिसके लिए circular motion होने के लिए क्या चीज जरूरी है?
सर्कल कर दिए, अब साइकिल सर्कल में चल जाएगा। अगर हम सोचो कि एकदम जो नीचे का सरफेस है वो आइस का बना हुआ है, आइस का बना हुआ है, एकदम फ्रिक्शन को खत्म कर दिया गया और उस पर तुम साइकिल को सर्कल में चला पाओगे? सर्कल हम तो ड्रॉ कर दिए, सर्कल तो है ही, क्या साइकिल को सर्कल में चला पाएँगे? एटम के अंदर में जो इलेक्ट्रॉन है वो भी सर्कल में घूम रहा है, अगर उसमें से न्यूक्लियस को निकाल लिया जाए तो क्या वो इलेक्ट्रॉन सर्कल में घूम पाएगा? अगर सन ग्रेविटेशनल फोर्स लगाना बंद कर दे तो क्या प्लैनेट सर्कल में घूम पाएगा? जैसे ये सन है, स्टार है, और स्टार के चारों ओर किसी प्लैनेट का मोशन सर्कल या इलिप्स में हो रहा है, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा है, इस प्लैनेट पे क्यों ये सर्कल में घूम रहा है? क्योंकि इसको सन हमेशा सेंटर की तरफ खींच रहा है। इसके पास वेलोसिटी इधर मिला, वेलोसिटी इधर मिला, लेकिन सन फोर्स इधर लगा रहा है। तो फोर्स लगने के कारण क्या हो रहा है, फोर्स लगने के कारण वेलोसिटी फोर्स के डायरेक्शन में हमेशा टर्न कर रहा है। जब फोर्स इधर, जब वेलोसिटी का डायरेक्शन इधर हो गया तो फोर्स उस समय इधर हो गया। तो फोर्स हमेशा देख सकते हैं कि ये हमेशा लग रहा है, फोर्स किधर लग रहा है, सर्कल के सेंटर की तरफ। यही चीज किसी एटम में भी है। एटम के अंदर में क्या हो रहा है, न्यूक्लियस, न्यूक्लियस में क्या भरा हुआ है, न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन न्यूट्रॉन भरा हुआ, प्रोटॉन में चार्ज है प्लस, तो न्यूक्लियस पॉजिटिवली चार्ज है, और इलेक्ट्रॉन उसके चारों ओर सर्कुलर, सर्कुलर पाथ में या ऑर्बिट में घूम रहा है, तो इलेक्ट्रॉन में चार्ज कौन सा होता है, माइनस होता है। माइनस चार्ज को प्लस चार्ज क्या करेगा, अपनी तरफ खींचेगा। तो वेलोसिटी इस तरफ है, लेकिन फोर्स किधर लग रहा है, सेंटर की तरफ लग रहा है। वेलोसिटी इसका इस तरफ है, लेकिन फोर्स किधर लग रहा है, सेंटर की तरफ लग रहा है। और भी किसी भी एग्जाम्पल में, जैसे तुम किसी पत्थर को स्ट्रिंग में बाँध करके, किसी पत्थर को स्ट्रिंग में बाँध करके वर्टिकल सर्कल में घुमा रहे हो, जैसे ये है स्ट्रिंग, और उसमें पेंडुलम को, पेंडुलम को वर्टिकल सर्कल में रोटेट कर रहे हैं, तो पेंडुलम को सर्कल में कौन घुमा रहा है, स्ट्रिंग लगा रहेगा तभी तक सर्कल में घूम पाएगा। अगर स्ट्रिंग टूट जाए तो क्या सर्कल में घूम पाएगा? नहीं घूम पाएगा। किसी पत्थर को अगर तुम स्ट्रिंग में बाँध दो, और कुछ बच्चा सब क्या करता है, कृष्ण भगवान बनने की कोशिश करता है कि पत्थर में को स्ट्रिंग में बाँध दिया और ऐसे घुमा रहा है उसको सर्कल में, कि जो आएगा उसको चोट लगेगा। अब रस्सी अगर मान लो कि वो स्पीड बढ़ाते बढ़ाते इतना बढ़ा कि रस्सी टूट जाए, तो क्या वो पत्थर सर्कल में चल पाएगा? नहीं चल पाएगा। सर्कल में जो चला था वो अचानक वहाँ से टूट के पैराबोलिक पाथ को फॉलो करते फ्री फॉल मोशन में चला जाएगा, किसी आदमी को लग गया तो बच्चा वहाँ से भाग जाएगा। यही कर सकता है।
तो वहाँ भी क्या है, पत्थर सर्कल में तभी घूम रहा है जब तक कि रस्सी उसको खींच रहा है। स्ट्रिंग का काम क्या है? पुल करना है। स्ट्रिंग भी क्या कर रही है? हर समय ऑब्जेक्ट को सेंटर की तरफ़ पुल कर रही है। जब पेंडुलम यहाँ पहुँचा तो स्ट्रिंग इसको सर्कल के सेंटर की तरफ़ फोर्स लगा करके पुल कर रहा है। अगर किसी कार को सर्कुलर पाथ में हम लोग घुमा रहे हैं, जैसे गोलंबर पे साइकिल का मोशन होता है, साइकिल या कार या किसी व्हीकल का मोशन सर्कुलर पाथ पे है तो सर्कल में घूमने के लिए वहाँ पे भी फोर्स चाहिए, जो उसको सर्कल की तरफ़ हमेशा मोड़ रहा हो, सेंटर की तरफ़ फोर्स चाहिए। वो फोर्स के रूप में कौन सा फोर्स लगता है? फ्रिक्शन फोर्स। सेंट्रीपिटल फोर्स किसी कोई एक फोर्स नहीं है। सेंट्रीपिटल फोर्स हम लोग जो हर समय बोलते हैं कि सेंट्रीपिटल फोर्स लगता है, सेंट्रीपिटल फोर्स कोई एक फोर्स नहीं है। सभी फोर्स के सम को क्या बोल दिया गया है? सेंट्रीपिटल फोर्स। सेंट्री यानी सेंटर, पिटल टुवार्ड्स, सेंटर की तरफ़। सेंट्रीपिटल मतलब सेंटर की तरफ़, सेंटर की तरफ़ लगने वाले सभी फोर्स के सम को नाम क्या दे दिया गया है? सेंट्रीपिटल फोर्स। जैसे न्यूटन सेकेंड लॉ में हम लोग क्या बोलते हैं? नेट फोर्स। तो वही नेट फोर्स सेंटर की तरफ़ जो होगा उसको क्या बोलेंगे? सेंट्रीपिटल। अब वो सेंट्रीपिटल फोर्स किसके किसके कारण मिल रहा है? तो अगर मान लो कोई रस्सी से बांधे हुए साइकिल को, तो रस्सी भी सेंटर की तरफ़ खींच रही है। हो सकता है ग्राउंड फ्रिक्शन के रूप में भी सेंटर की ओर फोर्स लगा रहा हो, कोई और फोर्स भी लग रहा हो सेंटर की ओर। सेंटर की ओर जितना भी फोर्स लग रहा है सभी का सम का नाम क्या दिया गया है? सेंट्रीपिटल। तो सेंट्रीपिटल फोर्स कोई ऐसा मत सोचो कोई स्पेशल टाइप का फोर्स है जो ऑब्जेक्ट को सर्कल में घुमाने के लिए लग रहा है, ऐसा नहीं है। वो वही फोर्स है, tension force, electrostatic force, gravitational force, friction force, normal contact force, इस तरह का फोर्स ही है जो सेंटर की ओर लग रहा है और उसी सब फोर्स को क्या बोल देंगे? सेंट्रीपिटल। यहाँ पे ग्रेविटेशनल फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स बन गया, यहाँ पर इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स सेंट्रीपिटल फोर्स के रूप में लगा, यहाँ पे सेंट्रीपिटल फोर्स के रूप में कौन सा लगा है? Tension force. इसी तरह से मान लो कि कोई अगर ऐसा कोई स्फेरिकल सरफेस है, स्फेरिकल सरफेस पे कोई ऑब्जेक्ट मान लो कि यहाँ से स्लाइड कर रहा है, तो इसका मोशन भी किसमें होगा? सर्कल में। अब सर्कल में चलने के लिए कौन कौन सा फोर्स लग रहा है इस पे? एक फोर्स लग रहा है इसके एम जी, एम जी लग रहा है, इसका अपना वेट। एक फोर्स कौन सा लग रहा है? नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स। इसमें किसको सेंट्रीपिटल फोर्स बोलेंगे? ना तो एमजी को बोलेंगे ना नॉर्मल को बोलेंगे। सेंटर की तरफ सभी फोर्स का सम, तो सेंटर की ओर जो होगा उसको प्लस, जो अपोजिट होगा उसको क्या बोलेंगे? माइनस। तो सेंटर की ओर टोटल फोर्स कितना लगा इस पे? एम जी माइनस एन। तो सेंट्रीपिटल फोर्स का वैल्यू कितना होगा? M G minus N.
M G minus N. तो सेंट्रीपिटल फोर्स को समझना है कि कोई वो स्पेशल फोर्स नहीं है, जितना भी फोर्स लग रहा है पार्टिकल पे, जितना भी टोटल सेंटर की ओर लगा, सबको जोड़ देंगे तो उसको बोल देंगे कि वो सेंट्रीपिटल फोर्स है, यानी कि net force towards centre of the circle. तो सब में कॉमन चीज क्या है circular motion के लिए? circular motion में किसी को परफॉर्म करने के लिए कॉमन चीज है कि उस ऑब्जेक्ट पर सेंटर की ओर लगना चाहिए फोर्स, सेंटर की ओर लगना चाहिए नेट फोर्स। जिसपे सेंटर की ओर फोर्स लगेगा वही सर्कल में चलेगा, जिसमें नहीं लगेगा वो सेंटर की ओर सर्कल में नहीं चल पाएगा। क्योंकि सोचो अगर ये ग्रेविटेशनल फोर्स है तो क्या कर रहा है, ग्रेविटेशनल फोर्स सेंटर की तरफ लगा, इसके पास वेलोसिटी इधर था, तो फोर्स क्या करेगा, अपने डायरेक्शन में वेलोसिटी को बेंड करेगा। ये हर समय फोर्स के डायरेक्शन में चेंज हो रहा है, बेंड हो रहा है, तो हर समय टेंजेंट के अलॉन्ग ये वेलोसिटी मिल रहा है और फोर्स हमेशा सेंटर की ओर लग रहा है। तो सेंटर किसी पार्टिकल को सर्कल में घूमते, घूमने के लिए या circular motion perform करने के लिए नेसेसरी कंडीशन क्या है कि there should be some net force towards centre of the circle, यानी कि सेंट्रीपिटल फोर्स लगना चाहिए। नेट फोर्स को बोल रहे हैं सेंट्रीपिटल फोर्स। तो ज-, अब एक जानते हैं हम लोग न्यूटन सेकेंड लॉ से कि अगर फोर्स है किसी डायरेक्शन में तो उस डायरेक्शन में एक और चीज होगा, क्या होगा, acceleration. acceleration बराबर क्या होगा, फोर्स बाई मास। यानी कि ऑब्जेक्ट के पास एक फोर्स लग रहा है सेंटर की तरफ, तो यानी कि एक acceleration किधर होगा, सेंटर की तरफ, तो उस acceleration को क्या बोलेंगे, सेंट्रीपिटल acceleration. या दूसरा नाम क्या है, रेडियल acceleration, या उसको और क्या बोल सकते हैं, नॉर्मल acceleration. नॉर्मल यानी परपेंडिकुलर। देखो इधर फोर्स लग रहा है तो कोई भी ऑब्जेक्ट अगर मान लेते हैं कि सर्कुलर पाथ पे चल रहा है तो उस ऑब्जेक्ट के पास सेंटर की तरफ नेट फोर्स है, यानी कि सेंटर की ओर एक acceleration है, उस acceleration को क्या बोलते हैं, नॉर्मल acceleration ए एन। या सेंटर की तरफ है तो इसको बोलेंगे सेंट्रीपिटल acceleration ए एन ही बोलेंगे। या रेडियस के अलोंग है तो इसको बोलेंगे रेडियल acceleration. नॉर्मल क्यों बोले, क्योंकि वेलोसिटी इसका इस तरफ है, वेलोसिटी की acceleration क्या है, परपेंडिकुलर है, नॉर्मल है, नॉर्मल यानी कि परपेंडिकुलर। तो circular motion में कोई ऑब्जेक्ट है तो उसके पास एक acceleration का होना तो निश्चित है, वो कौन सा acceleration का होना निश्चित है, सेंट्रीपिटल acceleration. तो ये हो गया कि एक acceleration होगा सेंट्रीपिटल acceleration, सेंट्रीपिटल acceleration, और इसका दूसरा नाम क्या है, नॉर्मल acceleration, नॉर्मल acceleration, और इसको क्या बोल सकते हैं, रेडियल acceleration.
और इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? ए एन से, ए एन। क्या कोई circular motion ऐसा हो सकता है जिसमें कि नॉर्मल acceleration जीरो हो? कोई circular motion ऐसा हो सकता है जिसमें नॉर्मल acceleration जीरो हो? नहीं हो सकता है, क्योंकि सर्कुलर में चलने के लिए सेंटर की ओर फोर्स चाहिए ही, सेंटर की ओर फोर्स है मतलब कि acceleration होना मस्ट है। ये देख लीजिए कि अगर कोई ऑब्जेक्ट भी स्पीड से और सर्कल का रेडियस आर है, भी स्पीड से आर रेडियस के सर्कल में घूम रहा है, तो उसके पास सेंटर की तरफ acceleration है, नॉर्मल acceleration, रेडियल acceleration या सेंट्रीपिटल acceleration, कितना वैल्यू होगा? We square by are. इस रिजल्ट को हम लोग याद कर लेंगे, इसको प्रूव भी कर सकते हैं acceleration के डेफिनेशन से, लेकिन अभी हम लोग उस प्रूफ में नहीं जाना चाह रहे हैं, बस रिजल्ट को पहले याद कर लेते हैं। नॉर्मल acceleration या सेंट्रीपिटल acceleration या रेडियल acceleration का वैल्यू कितना होता है? We square by are.
चलो कोई किसी को कोई डाउट है अभी तक? सब कुछ समझ गए? नॉर्मल acceleration का क्या क्या नाम है? रेडियल और सेंट्रीपिटल। और इसका वैल्यू कितना होता है? We square by are. तो समझ गए कि अगर कोई सर्कल में चल रहा है तो सेंटर की तरफ एक acceleration होगा ही होगा, क्योंकि चलने का मतलब उसका स्पीड है। तो अगर स्पीड है तो सेंट्रीपिटल acceleration मस्ट है कि वो तो होगा ही। अब सोचो, जिन जो लोग स्लो थोड़ा लिख पा रहे हैं तो वो वीडियो हम भेज देंगे, वो आराम से घर पे नोट बना लोगे। अभी केवल इतना ही लिखो जिससे कि काम चल जा रहा है, मेन समझना है कॉन्सेप्ट को, ठीक है। मेन समझना है कि समझ गए बात को, थोड़ा थोड़ा नोट करेंगे, पूरा नोट करने के चक्कर में पता चल रहा है कॉन्सेप्ट नहीं बन पा रहा है। तो अगर लिखने में थोड़ा हमारा स्पीड कम है तो हम कम कम लिखेंगे, मेन मेन पॉइंट नोट करेंगे और वीडियो हम ये वाला पक्का भेज देंगे। चलो तो अब अब बताओ, गाड़ी को सर्कल में दो तरह से चला सकते हैं हम लोग। एक तो कांस्टेंट स्पीड के साथ, कांस्टेंट स्पीड के साथ चला सकते हैं। दूसरा, कुछ लोग ऐसा करते हैं कि जैसे ही सर्कुलर टर्निंग आता है तो अपना स्पीड बढ़ा लेता है। ऐसा देखते हो कि नहीं देखते हो? तुम्हारे साथ भी होता होगा, तुम साइकिल चला के सीधे रास्ते पे जा रहे हो तो सीधा सिंपली जा रहे हो कम स्पीड से, सर्कुलर टर्निंग आता है तो पैडल और जोर से मारते हैं, लेकिन साइकिल को थोड़ा सा हम लोग बेंड कर लेते हैं, झुका लेते हैं। देखे हो कि नहीं देखे हो ऐसा? सर्कुलर टर्निंग पे थोड़ा सा क्या होता है ना, स्पीड बढ़ा के चलने में और मजा आता है। बाइक चला रहे हैं, सर्कुलर टर्निंग मिला, थोड़ा लंबा चौड़ा सर्कुलर टर्निंग है तो आराम से स्पीड बढ़ा करके और मुड़ते हुए जाते हैं। लेकिन थोड़ा सा उस केस में क्या होता है, सेफ्टी के लिए बाइक को झुका लेते हैं, झुकाने से तुम्हारा सेफ्टी बढ़ रहा है। सीधा चलाओगे तो स्किड कर सकते हो, फिसल, गाड़ी फिसल सकती है। बाइक को थोड़ा सा बेंड कर लेने से या साइकिल को सर्कुलर टर्निंग पे हम लोग के लिए सेफ्टी का इशू पैरामीटर बढ़ जाता है। ये सब चीज़ पढ़ेंगे। तो दो तरह से कोई साइकिल को चला सकता है, बाइक को चला सकता है, कार को चला सकता है सर्कुलर टर्निंग पे, एक कांस्टेंट स्पीड के साथ और दूसरा स्पीड को बढ़ाने के लिए। अब तुम बताओ कि तुम अगर गाड़ी के स्पीड को बढ़ा रहे हो तो स्पीड उसका कैसे बढ़ रहा है? अगर किसी सर्कुलर टर्निंग पे, किसी सर्कुलर टर्निंग पे कोई कार चला रहा है, जैसे ये सर्कुलर टर्निंग है, नहीं ऐसा नहीं है।
ये सर्कुलर टर्निंग है, ठीक है। और कोई कार ऐसे जा रहा है तो ये अपना स्पीड बढ़ाते जा रहा है, तो इसके स्पीड को बढ़ाने के लिए फोर्स कहाँ से मिलेगा, कौन फोर्स लगाता है? पिछले टॉपिक में हम लोग पढ़े थे, फ्रिक्शन लगाता है। गाड़ी का स्पीड केवल फ्रिक्शन ही बढ़ा सकता है। इंजन का काम है केवल पहिया को रोटेट करना, केवल रोटेट होगा। अगर स्मूथ सरफेस पर छोड़ दो, फ्रिक्शन नहीं लग पाएगा, तो पहिया केवल घूमेगा, गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। गाड़ी का स्पीड तभी बढ़ता है जब फ्रिक्शन सरफेस रफ होता है, फ्रिक्शन उसको आगे की ओर स्पीड बढ़ा रहा है। तो स्पीड फ्रिक्शन का डायरेक्शन किधर लगता होगा? अगर कोई गाड़ी अपना दो तरह से चला रहा है, एक तरीका है कि कांस्टेंट स्पीड के साथ चल रहा है गाड़ी, स्पीड क्या है? कांस्टेंट, तो इसमें फ्रिक्शन किधर लगता होगा? अगर मान लो कि कार जो है ये कांस्टेंट स्पीड के साथ चल रहा है, कांस्टेंट स्पीड के साथ चल रहा है, ठीक है, तो इस पे फ्रिक्शन किधर लगता है? कांस्टेंट स्पीड, तो कांस्टेंट स्पीड से चल रहा है गाड़ी, कांस्टेंट स्पीड सर्कल पे चल रहा है, गोलंबर पे चल रहा है, तो सेंटर की ओर फोर्स चाहिए, फोर्स कौन देगा? फ्रिक्शन देगा, बस फ्रिक्शन। तो यहाँ पर फ्रिक्शन इस पे लग रहा है, टायर और ग्राउंड के बीच में कुछ ऐसा मूवमेंट होगा कि फ्रिक्शन सेंटर की तरफ लगे, क्योंकि जब हम लोग कांस्टेंट स्पीड से गाड़ी को सर्कल में चलाते हैं तो जो गाड़ी का व्हील है, जो कार का व्हील होगा, उसका स्लाइडिंग टेंडेंसी या स्किड करने का टेंडेंसी सेंटर से बाहर की तरफ होगा, वो बाहर की तरफ जाना चाहेगा। अगर रफ नहीं रहे तो सर्कल में हम नहीं घुमा करके सेंटर से बाहर की ओर चले जाएँगे। तो उस केस में फ्रिक्शन सेंटर की ओर लग करके उसको फ्रिक्शन देगा, फ्रिक्शन सेंटर की ओर लग करके उसको सेंट्रीपिटल फोर्स देगा और वो अपना स्पीड कांस्टेंट रखते हुए सर्कल में घुमा सकता है। तो सेंटर की तरफ कौन सा फोर्स लग रहा है? फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है। अगर हम गाड़ी का स्पीड भी बढ़ा रहे हैं, अगर मान लो कोई गाड़ी का स्पीड भी बढ़ा रहा है, इसका स्पीड मान लो कि इंक्रीज कर रहा है, इस केस में फ्रिक्शन किधर लग रहा होगा? स्पीड कौन बढ़ा रहा होगा? फोर्स ही बढ़ाएगा। तो फ्रिक्शन इस केस में सेंटर की तरफ लगेगा कि किसी और डायरेक्शन में लगेगा?
सेंटर की तरफ। तो इस केस में सेंटर देखो यहाँ पर है। अब देखो ध्यान से समझते हैं, एकदम सिंपल सा बात है, तुम लोग तुरंत समझ जाओगे। तुम अगर गाड़ी के स्पीड को बढ़ा रहे हो तो ये दोनों काम फ्रिक्शन को ही करना है। सर्कल के सेंटर की तरफ मोड़ना भी है, मतलब सर्कल में भी घुमाने का काम कौन करेगा? फ्रिक्शन, यानी फ्रिक्शन सेंटर की तरफ लगना चाहिए। और हमेशा उसके स्पीड को टेंजेंट के अलॉन्ग बढ़ाते जाना है। हर समय स्पीड बढ़ रहा है, वेलोसिटी के डायरेक्शन में कोई फोर्स लगेगा तब ना स्पीड बढ़ेगा। किसी का स्पीड कब बढ़ता है? जब वेलोसिटी के डायरेक्शन में फोर्स लगता है। तो फ्रिक्शन अब दोनों तरफ लगेगा, एक फ्रिक्शन का कंपोनेंट टेंजेंट के अलोंग लगेगा और एक कंपोनेंट सेंटर की तरफ लगेगा, और टोटल जो फ्रिक्शन होगा वो इन दोनों का रिजल्टेंट कुछ ऐसा होगा। दोनों का रिजल्टेंट अगर देखेंगे तो नेट फ्रिक्शन जो होगा, यानी तो फ्रिक्शन फोर्स कुछ सेंटर से अलग होगा। ये काम जो है ना, सर्कल में अगर हम स्पीड बढ़ा रहे हैं तो सर्कल देखो ध्यान से, सर्कल में अगर हम स्पीड बढ़ा रहे हैं, सर्कल का सेंटर यहाँ पे है, तो फ्रिक्शन जो है सेंटर की ओर लगेगा कब? जब कांस्टेंट स्पीड से चलाएंगे, क्योंकि हमको केवल सेंटर की ओर फोर्स चाहिए। लेकिन अगर स्पीड बढ़ाना है तो एक फोर्स टेंजेंट के अलॉन्ग भी चाहिए, तो एक फ्रिक्शन का कंपोनेंट सेंटर की तरफ, एक टेंजेंट की तरफ, और दोनों मिलकर के कुछ इधर गया, तो सेंटर की तरफ एग्जैक्टली नहीं जाएगा, वो कुछ इस तरह से होगा फ्रिक्शन। फ्रिक्शन का एक कंपोनेंट सेंटर की ओर दे देगा सेंट्रीपिटल फोर्स, सर्कल में घुमाने में काम आएगा, और एक कंपोनेंट चला जाएगा टेंजेंट के अलॉन्ग जो स्पीड को बढ़ाएगा। तो जिसमें स्पीड बढ़ता है उसमें कौन सा circular motion हो गया? नॉन यूनिफॉर्म। तो नॉन यूनिफॉर्म मोशन में अगर कोई कार है सर्कुलर टर्निंग पे, तो फ्रिक्शन सेंटर की ओर नहीं लग करके कुछ ऐसे लगेगा, जिसका कि कुछ पार्ट सेंटर की ओर लग करके सेंट्रीपिटल फोर्स दे देगा, कुछ पार्ट टेंजेंट की ओर लग करके टेंजेंट के अलॉन्ग स्पीड बढ़ाएगा। तो देखो एक ऐसा केस हो गया जिसमें कि टेंजेंट की ओर स्पीड कांस्टेंट है, स्पीड कांस्टेंट है, तो केवल एक तरह का acceleration है, वो कौन सा है? सेंट्रीपिटल। और जिसमें स्पीड टेंजेंट की ओर बढ़ रहा है तो उसमें एक acceleration कौन सा हो जाएगा? Tangential acceleration. तो circular motion में दो तरह का acceleration होगा, एक acceleration हो सकता है सेंटर की तरफ और एक हो सकता है अलोंग टेंजेंट। तो सेंटर की तरफ तो होना मस्ट है, तो वो तो होना ही है। एक acceleration होगा जो कि मस्ट है टुवर्ड्स सेंटर, और दूसरा हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, वो कौन सा है? अलोंग टेंजेंट। तो कितने तरह का acceleration हो सकता है circular motion में? दो तरह का है। एक हो गया सेंटर की तरफ सेंट्रीपिटल या रेडियल या नॉर्मल, और दूसरा अलोंग टेंजेंट, इसको क्या बोलेंगे? टेंजेंशियल। तो दूसरे तरह का circular motion हो गया tangential acceleration. Tangential acceleration.
तो अगर किसी का स्पीड चेंज हो रहा है मतलब टेंजेंट की ओर भी एक acceleration होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर किसी का स्पीड इंक्रीज कर रहा है तो हमेशा टेंजेंट के तरफ एक acceleration होना चाहिए। इस तरह के acceleration को क्या बोलेंगे? Tangential acceleration. और अगर किसी का स्पीड घट रहा है उस केस में भी tangential acceleration होना चाहिए टेंजेंट के लॉन्ग, लेकिन वो वेलोसिटी के क्या होगा? अपोजिट होगा। यहाँ पर हर समय वेलोसिटी के डायरेक्शन में है तो इस केस में क्या होगा? स्पीड बढ़ेगा। और इसमें वेलोसिटी का हमेशा अपोजिट लग रहा है acceleration फोर्स, तो स्पीड क्या होगा? घटेगा। When when speed of an object changes in a circular motion, क्या समझे? जब circular motion में स्पीड चेंज हो रहा है तो acceleration होगा ही एक टेंजेंट की तरफ भी, सेंट्रीपिटल तो होगा ही होगा सेंटर की तरफ, और एक कौन सा हो जाएगा? Tangential acceleration. पहले हम इधर सब क्लियर कर दें, समझ गए? तो देखो इसमें क्या है, अगर कोई ऑब्जेक्ट जिसमें हर समय स्पीड बढ़ रहा है, सर्कल में स्पीड हमेशा बढ़ रहा है, मतलब टेंजेंट की तरफ एक फोर्स चाहिए, हर समय टेंजेंट की तरफ एक फोर्स चाहिए, तो यानी कि एक acceleration हमेशा हो गया टेंजेंट की तरफ, तो इसको क्या बोलेंगे? Tangential acceleration. और इस केस में tangential acceleration किधर है? हमेशा वेलोसिटी के अलोंग है, क्योंकि स्पीड बढ़ रहा है। लेकिन मान लो कि ब्रेक लगा करके हम सर्कुलर टर्निंग पे चला रहे हैं गाड़ी, तो स्पीड हमेशा घट रहा है, ठीक है, तो उस केस में फ्रिक्शन फोर्स उसको पीछे लग करके स्पीड कम करेगा। तो tangential acceleration क्या है? अपोजिट है, वेलोसिटी के अपोजिट है। तो अगर tangential acceleration वेलोसिटी के अपोजिट होगा तो स्पीड क्या होगा? घटेगा। और अगर tangential acceleration वेलोसिटी के डायरेक्शन में तो स्पीड क्या होगा? बढ़ेगा। तो tangential acceleration का रिलेशन किससे है? वेलोसिटी चेंज होने से है कि स्पीड चेंज होने से है? स्पीड से है, स्पीड से है। वेलोसिटी तो हर समय चेंज हो रहा है, चाहे tangential acceleration हो चाहे नहीं हो। वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड यानी स्पीड, इस केस में स्पीड क्या है? कांस्टेंट है, लेकिन वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं ना है। वेलोसिटी हर समय चेंज हो रहा है, लेकिन इस समय टेंजेंट की तरफ acceleration नहीं है, क्योंकि स्पीड क्या है? कांस्टेंट है। यानी कि tangential acceleration का संबंध किससे है? स्पीड से है। अगर स्पीड में चेंज हो रहा है तो tangential acceleration है, अगर स्पीड कांस्टेंट है तो tangential acceleration नहीं है। तो हम लोग tangential acceleration को कैसे डिफाइन करेंगे? Tangential acceleration can be given as, tangential acceleration can be tangential acceleration को कैसे डिफाइन करेंगे? तो tangential acceleration क्या है? ए टी। tangential acceleration कैसे डिनोट करते हैं? ए टी। और tangential acceleration क्या है? It is rate of rate of change of speed with respect to with respect to time. दोनों acceleration का डेफिनेशन मिल गया ना? दोनों acceleration का वैल्यू, नॉर्मल acceleration का क्या कितना वैल्यू आया था? एन बराबर वी स्क्वायर बाई आर। और tangential acceleration का क्या डेफिनेशन है? Rate of change of speed with respect to time. तो, तो एक दो क्वेश्चन दे इस पे, सब नोट कर लिए इधर।
तो अभी तक जितने भी बात किए हैं सारे का कॉन्सेप्ट मिला करके हम लोग देख सकते हैं कि इसमें कौन सा ऑप्शन सही होगा। ए एंड सी सही है। तो कौन सा ऑप्शन सही लग रहा है इसमें? ए और सी, ए और सी सही लग रहा है। In a uniform circular motion tangential acceleration will be zero, ये तो सही है ना। और एक और बी में है, in a uniform circular motion acceleration remains constant, B गलत है कि सही है? यूनिफॉर्म circular motion में acceleration रहता है कांस्टेंट। और सी में है non uniform circular motion acceleration changes, C तो सही है क्योंकि नॉन यूनिफॉर्म है, स्पीड चेंज हो रहा है तो acceleration भी चेंज हो ही रहा है, एक तो सही हो गया। यूनिफॉर्म circular motion में मतलब यह स्पीड क्या है कांस्टेंट, मतलब टेंजेंट के अलोंग कोई फोर्स नहीं लगा, acceleration नहीं होगा, यानी कि tangential acceleration क्या होगा जीरो। अब बी में किसी को सही लग रहा है गलत लग रहा है बताओ क्या लग रहा है? सही है क्या, कैसे? डायरेक्शन चेंज होगा तो हाँ देखो यूनिफॉर्म circular motion में केवल acceleration कौन सा होगा? यूनिफॉर्म circular motion में केवल एक acceleration होगा, वो कौन सा? सेंट्रीपिटल। यूनिफॉर्म circular motion में है, यूनिफॉर्म circular motion में है, यानी कि स्पीड क्या है कांस्टेंट। और एक ऑप्शन और दे देते हैं, स्पीड है कांस्टेंट।
तो केवल एक acceleration होगा किधर, कौन सा, सेंटर की तरफ, ए एन, ठीक है। हमेशा ए एन केवल होगा, टेंजेंशियल नहीं होगा, क्योंकि स्पीड है, स्पीड का वैल्यू है कांस्टेंट, तो टेंजेंट के अलोंग acceleration ए टी क्या हो जाएगा, जीरो। यूनिफॉर्म circular motion में tangential acceleration जीरो होगा, सही है। नॉर्मल acceleration का वैल्यू कितना होगा, तो नॉर्मल acceleration का वैल्यू होता है V square by R, V constant है तो नॉर्मल acceleration का वैल्यू कांस्टेंट है, लेकिन डायरेक्शन हर समय क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। यहाँ पर जब पहुंचेगा तो स्पीड ठीक है, वेलोसिटी इस डायरेक्शन में है, लेकिन नॉर्मल acceleration का डायरेक्शन चेंज हो गया है। तो नॉर्मल acceleration का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, लेकिन डायरेक्शन हर समय चेंज हो रहा है। यहाँ पे जो बोला गया है कि in a uniform, uh, in a non uniform circular motion acceleration changes, और in a uniform, uniform circular motion acceleration remains constant, यह स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। acceleration का मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है लेकिन डायरेक्शन हर समय चेंज हो रहा है, तो acceleration भी क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो चाहे किसी भी तरह का circular motion हो, acceleration हमेशा क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, due to change in direction. एक और ऑप्शन यहाँ पर देते हैं, tangential acceleration ए टी बराबर D V by D T and normal acceleration A N बराबर we square by are. चलो अब डी के बारे में बताओ, डी ऑप्शन सही है गलत है? डेफिनेशन लिखवा दिए हैं सबको, याद है? नॉर्मल acceleration का वैल्यू बताए हैं क्या होता है, वी स्क्वायर बाई आर, और tangential acceleration के बारे में भी लिखवा दिए हैं। तो कोई गलती किसी को इसमें नजर नहीं आ रहा है, कोई गलती नहीं है ना। लेकिन हम इसके पहले, इसके पहले क्या लिखवाए थे, rate of change of speed, और यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, वेलोसिटी, ये गलत हो जाएगा। तो एटी का जो डेफिनेशन है उसमें ऐसे लिखेंगे, D D T of speed, D D T of speed, और इसको और ठीक करो, लिखो डी डी टी, और स्पीड का मतलब क्या होता है, वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड। तो अगर कोई मॉड का साइन नहीं लगा रहा है ना, तो ये पूरा वेलोसिटी हो गया, डायरेक्शन भी इसमें आ चुका है, यानी कि ये D V by D T क्या होता है, टोटल acceleration. अगर हम लिखते हैं D V by D T, तो जो पिछले बार लिखवाए थे tangential acceleration, उसका डेफिनेशन लिखना है mathematically, d d t of speed, rate of change of speed with respect to time. यहाँ पर क्या लिखा गया है? Rate of change of velocity with respect to time. कोई अगर बोल देगा कि rate of change of velocity, तो ये गलत हो जाएगा, ठीक है। अगर इसी में हम लिख दें कि tangential acceleration बराबर rate of change of velocity, तो ये ऑप्शन क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा। तो ये ऑप्शन क्या है? गलत है। ए टी tangential acceleration बराबर rate of change of, rate of change of velocity, बताओ ये ऑप्शन कौन सा होगा जी? इस ऑप्शन के बारे में बताओ। ये ऑप्शन गलत है क्योंकि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है? वेलोसिटी। तो मैथमेटिकली अगर हम ए टी के बारे में लिखेंगे तो यहाँ पर मॉड लगाकर लिखना है, rate of change of speed. अगर कोई ऐसे लिख देगा, D V by D T लिखेगा ऐसे, डी भी वेक्टर साइन लगा करके, तो ये हो गया acceleration. Acceleration मतलब टोटल acceleration, टोटल acceleration उसमें दोनों आ गया, नॉर्मल टेंजेंशियल दोनों का सम रिजल्टेंट ये देगा, लेकिन मॉड लगा रहे हैं तो केवल क्या दे रहा है? Tangential acceleration. समझ गए ये चीज? छोटा छोटा चीज है जिसको कि मैक्सिमम लोग गलत कर जाएंगे। Tangential acceleration का डेफिनेशन बहुत लोगों से पूछोगे तो वो इस बात को ध्यान में रखते हैं, रेट ऑफ चेंज स्पीड बोल रहे हैं, लेकिन यहाँ पर लिखना है स्पीड का साइन। स्पीड क्या होता है? Magnitude of velocity, magnitude of velocity vector. तो अब तो किसी भी तरह के circular motion के लिए हम लोग दोनों acceleration का वैल्यू निकाल सकते ना है। नॉर्मल acceleration का फॉर्मूला क्या है? We square by are. तो अगर स्पीड और वेलोसिटी, स्पीड और रेडियस दे दिया जाए तो नॉर्मल acceleration का वैल्यू निकाल सकते हैं। अगर स्पीड टाइम के साथ चेंज हो रहा हो तो tangential acceleration भी निकाल सकते हैं। Tangential acceleration क्या है? स्पीड का डिफ्रेंसिएशन। स्पीड अगर टाइम का फंक्शन है तो डिफ्रेंशिएट करने पर क्या मिलेगा? Tangential acceleration मिलेगा।
तो सबको अगर डेफिनेशन पता चल गया है, फॉर्मूला याद है, ए टी और ए एन दोनों निकालना है। tangential acceleration और नॉर्मल acceleration कितना होगा, tangential acceleration and normal acceleration कितना होगा कैलकुलेट करना है। Tangential and normal acceleration at time t equals to 3 second. सबके लिए पहला सवाल अपने से बनाना है, ये सबको ये अपने से बनाना है। तो बन रहा है सबसे। तो एन का फॉर्मूला क्या है, वी स्क्वायर बाई आर है। V square by R, V का वैल्यू और रेडियस दोनों पुट करेंगे, एन मिल जाएगा। और ए टी, ए टी मिलेगा कैसे, तो वी को डिफ्रेंशिएट करने पे D V by D T, V square by R, V का स्क्वायर होल स्क्वायर। क्या we square by are, ठीक है, फिफ्टी, और एटी डिफ्रेंशिएशन करना है। बन गया, कितना आ गया एसी का वैल्यू, एन का वैल्यू। क्वेश्चन में क्या है, क्वेश्चन में गिवन है v equals to कितना है, टी स्क्वायर प्लस वन, ठीक है, v बराबर इतना है। तो हम लोग को निकालना है नॉर्मल acceleration ए एन, तो एन कितना होगा, फॉर्मूला उसका होता है वी स्क्वायर बाई रेडियस, ठीक है, कोई डाउट किसी को नहीं, वी स्क्वायर बाई रेडियस, और v का वैल्यू पुट कर दो, v का वैल्यू जो है वो पुट करना है, तो पुट करना है तो वो है T square plus one V है, तो v का square, v square by radius. किस टाइम पे निकालना है, थ्री सेकेंड पे, तो t equals to three second, तो एन का वैल्यू, टाइम का वैल्यू कितना पुट करेंगे, थ्री पुट करेंगे, तो थ्री स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, क्योंकि भी स्क्वायर, भी का स्क्वायर बाई रेडियस कितना है दो, ये है मीटर पर सेकेंड और ये मीटर, तो ये आ जाएगा मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, कितना आ जाएगा fifty, fifty metre पर सेकेंड स्क्वायर। और डायरेक्शन इसका किधर होगा, टुवर्ड सेंटर, डायरेक्शन होगा सेंटर की तरफ। और दूसरा अब निकालना है ए टी, ए टी निकालना है tangential acceleration. तो tangential acceleration पहले टाइम को लिए नहीं पुट करो, पहले क्या करना है D V by D T, A T बराबर क्या है D V by D T. यहाँ पर हम इसको भी लिख रहे हैं, मतलब क्या है वो स्पीड है, डायरेक्शन का यूज नहीं कर रहे हैं, D V by D T. तो भी का डिफ्रेंशिएशन करेंगे टी स्क्वायर कितना होता है? टू टी, तो सही ना हुआ, वन का जीरो हो गया, तो डी बाई डी टी हो गया टू टी। अब टाइम कितना पुट करना है? थ्री सेकेंड, तो टी बराबर थ्री सेकेंड पर ए टी का वैल्यू कितना हो जाएगा? टू इंटू थ्री, यानी कि सिक्स मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। और ये जो tangential acceleration होगा वो किधर होगा? सर्कल में टेंजेंट की तरफ, हर समय स्पीड के वेलोसिटी के डायरेक्शन में लगेगा, क्योंकि स्पीड यहाँ पर क्या हो रहा है? इंक्रीजिंग है। क्या डिफ्रेंसिएशन का फॉर्मूला यूज किए थे तो टू टी आया। क्या बताए थे डिफ्रेंसिएशन का फॉर्मूला कि अगर y इक्वल्स टू है x to the power n तो d y by d x कितना होता है? N पावर आगे आकर मल्टीप्लाई होगा और x का पावर में क्या होगा? रिड्यूस होगा, माइनस होगा। N आगे आके मल्टीप्लाई हो गया, पावर एक माइनस हो गया, तो टी स्क्वायर का डिफरेंस क्या होगा? टू बाहर आके मल्टीप्लाई हो जाएगा, टू और टी का एक पावर माइनस होगा तो कितना हो जाएगा? वन। और कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन होता है जीरो। चलो ये सवाल देखो तो सबको ये बन सकता है सबसे कि नहीं? तो ए टी निकालने के लिए सबको डिफ्रेंसिएशन आना चाहिए, ठीक है। डी बाई डी टी करना है, differentiation of speed with respect to time, differentiation करना होगा।
स्क्वायर का स्क्वायर ठीक हो गया थोड़ा सा ना, तो ठीक है। और एन कितना हो जाए, थ्री टी स्क्वायर का स्क्वायर बाई आर, सबसे बन जाएगा इस बार। इस बार भी नहीं देकर क्या दिया गया है, एक्स दिया हुआ है, एक्स इस बार भी नहीं दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है। तो एक्स को डिफ्रेंशिएट करेंगे तब भी मिलेगा, और भी के बाद फिर आगे कैलकुलेशन करेंगे। इसमें कहाँ गलत हुआ, ये ए टी है, ए टी ठीक है, ये ए टी ही है, ये ए टी ही शुरू से चल रहा है ना, ये D V by D T तो ए टी देता है। अब टाइम टी बराबर टू सेकेंड पे ए टी का वैल्यू इतना आ गया। एक्स का डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो क्या मिलेगा, भी, और फिर भी मिलने के बाद आगे दोनों का वैल्यू ए टी और एन का वैल्यू निकाल सकते हैं। ए एन का फॉर्मूला क्या होता है, we square. Calculation mistake है, ठीक से कैलकुलेशन करेंगे ना, पूरा भी का स्क्वायर, भी का होल स्क्वायर ना, भी का वैल्यू जो आया है उसका पूरे का स्क्वायर है। एक्स गिवन है, पहला उस क्वेश्चन में एक्स दिया हुआ है, एक्स को एक बार डिफ्रेंशिएट करें तो क्या मिलेगा, भी मिलेगा। पहले भी निकालेंगे और भी मिल गया तो ए एन का वैल्यू होता है we square by are, और ए टी का वैल्यू होता है D V by D T. पहले भी निकालेंगे इसमें, ठीक है ठीक है। अब इसमें देखते हैं, अब चलो सबका तो लगभग ठीक ठाक आंसर आ रहा है। इस बार क्या दिया हुआ है, एक्स दिया हुआ है, पार्टिकल सर्कल में चल रहा है, तो सर्कल पे जो डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है वो डिस्टेंस टाइम के फंक्शन में है, एक्स दिया हुआ है। एक्स क्या है, डिस्टेंस का वैल्यू है, डिस्टेंस का वैल्यू एक्स कितना है, कितना है जी? टी क्यू है, एक्स टी क्यू है। तो एक्स को एक बार डिफ्रेंशिएट करके पहले भी निकालेंगे, तो भी इक्वल्स टू कितना होगा? D x by D T, ये three T square, three T square. तो स्पीड मिल गया। अब स्पीड मिलने के बाद हम लोगों को चाहिए कौन सा वैल्यू? ए एन। भी मिल गया ना, तो भी निकालने के बाद अब क्या निकालना है? एन निकालना है। तो एन का क्या फॉर्मूला है? एन का फॉर्मूला है वी स्क्वायर बाई रेडियस। तो भी का वैल्यू कितना आया था? थ्री टी स्क्वायर। भी का वैल्यू इतना है और भी का स्क्वायर करना है, तो भी का स्क्वायर बाई रेडियस। अब सब, सब वैल्यू पुट कर दो। तो टाइम कितना पुट करना है? Time equals to two second. Time two second पर ए एन के बराबर कितना? तो टू सेकेंड पुट करो तो थ्री इंटू टू स्क्वायर का स्क्वायर बाई रेडियस कितना है? टू है। तो nine into eight seventy two metre per second square. सबका आया है ना? अब तुमको निकालना है ए टी। ए टी निकालने के लिए फॉर्मूला है सिंपल सा D V by D T. D V by D T. V को अब डिफ्रेंशिएट एक बार और करेंगे, वी को एक बार और डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या मिलेगा? A T. Three T square का कितना हो जाएगा? सिक्स टी। टी स्क्वायर का टू टी होगा, टू बाहर आके मल्टीप्लाई हुआ तो सिक्स, पावर एक माइनस हो जाएगा सिक्स टी। अब टाइम के वैल्यू पुट करो, टाइम कितना है? दो सेकेंड है, तो ए टी बराबर सिक्स इंटू टू यानी कि twelve metre per second square. सब कितना आंसर आ गया था ना? अब देखो दो, दो acceleration है, जिसका स्पीड चेंज हो रहा है उसके पास कितना acceleration है? दो acceleration है, एक किधर? सेंटर की तरफ वी स्क्वायर बाई are और एक टेंजेंट के along D V by D T. जिसका स्पीड कांस्टेंट है उसके पास acceleration केवल कौन सा है? सेंटर की तरफ। तो सेंटर की तरफ तो acceleration सब केस में होना ही होना है। अगर टोटल acceleration की बात करें, टोटल acceleration कितना होगा? नेट acceleration की बात करें तो देखो पार्टिकल के पास एक acceleration है किधर? सेंटर की तरफ, सेंट्रीपिटल, जिसको क्या बोलते हैं? ए एन, और एक है टेंजेंट की तरफ जिसको क्या बोलते हैं? ए टी। तो टोटल acceleration अगर कोई पूछे, टोटल acceleration क्या होगा? दोनों वेक्टर का सम, दोनों वेक्टर का सम क्या होगा? ये दोनों वेक्टर का सम निकालने का वेक्टर सम करते कैसे हैं? दो लॉ है ना हमारे पास, ट्रायंगल लॉ या उसका दूसरा नाम क्या है? पैरेललोग्राम रूल। तो दोनों में से कोई यूज करो, एक एन है और एक ए टी है, तो रिजल्टेंट acceleration, टोटल acceleration ये हो जाएगा, ये हो जाएगा टोटल acceleration. अब हम लोग टोटल acceleration भी यहाँ से कैलकुलेट कर सकते हैं। टोटल acceleration का वैल्यू कितना होगा? अंडर रूट इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी under root N square plus A T square. कोई डाउट इसमें? तो अब हम लोग कैलकुलेट करते हैं टोटल acceleration. अभी तक कोई डाउट किसी को? सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम लोग किसी भी circular motion के लिए देख सकते हैं कि circular motion में दो तरह का acceleration हो सकता है, ए एन तो होना मस्ट है, ए टी हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। इसको हटा दें, सब नोट कर लिए ना? तो ये कौन सा ऑप्शन इसमें सही लग रहा है? Zero degree.
तो यहाँ पर थीटा क्या है? थीटा है angle between velocity and total acceleration, angle between velocity and total acceleration. तो ये थीटा कौन से कौन से वैल्यू के बीच में लाई कर सकता है? D option. तो अगर सारे कॉन्सेप्ट को सही समझ गए तो इसका आंसर भी बता सकते हैं। क्या कौन सा आंसर? बी। और उधर कौन सा? केवल बी ऑप्शन। और इस मल्टीपल हो सकता है, एक से ज़्यादा भी सी हो सकता है। जब बी सही होगा तो ए तो अपने आप सही हो जाएगा ना। जब बी सही होगा तो ए भी सही हो सकता है। और कोई जल्दी से बताओ कौन सा आंसर? ए और बी, केवल ए, बी और ओनली सी, तीनों केवल सी। तुम्हारा क्या आंसर है? केवल सी। नहीं, अपना तुम आंसर बताओ। केवल सी आंसर। बी भी सही लग रहा है, बी सी में कोई एक होगा, जीरो डिग्री हो भी सकता है। तो चलो इसमें आप समझते हैं, बहुत छोटा सा चीज समझना है, उस पर आधारित सवाल है। जैसे देखो, देखो पहला यूनिफॉर्म circular motion के बारे में बात करते हैं। यूनिफॉर्म, यूनिफॉर्म में क्या होता है? यूनिफॉर्म में वेलोसिटी इस तरफ है मान लो, तो केवल acceleration कौन सा होगा? नॉर्मल होगा। यूनिफॉर्म acceleration में केवल नॉर्मल होगा। अगर यूनिफॉर्म acceleration की बात किया जाए यूनिफॉर्म circular motion की बात किया जाए तो उस केस में केवल acceleration कौन सा है? ए एन है। ए टी का वैल्यू क्या है? ज़ीरो है। ए टी बराबर ज़ीरो होता है, यानी केवल एन है, मतलब टोटल भी यही है। तो एन बराबर ही क्या हो गया? टोटल acceleration. तो टोटल acceleration और वेलोसिटी के बीच में एंगल कितना बनता है यूनिफॉर्म में? 90 डिग्री, यानी कि थीटा का वैल्यू 90 डिग्री भी हो सकता है। थीटा बराबर अगर 90 डिग्री होता है तो वो कौन सा circular motion है? यूनिफॉर्म circular motion हो गया। ठीक है, अब देखते हैं नॉन यूनिफॉर्म। नॉन यूनिफॉर्म देखते हैं। नॉन यूनिफॉर्म circular motion में क्या क्या हो सकता है? तो मान लो कि कोई नॉन यूनिफॉर्म circular motion में है जिसमें स्पीड बढ़ रहा है, स्पीड बढ़ रहा है, ठीक है, तो इस तरफ वेलोसिटी है तो एटी भी क्या होगा? एटी भी इसी तरफ होगा, एटी भी इसी डायरेक्शन में होगा, एटी, ठीक है। और एन तो होना ही होना है, एन तो सेंटर की तरफ होता ही है। तो टोटल acceleration क्या होगा? टोटल acceleration दोनों acceleration का क्या होगा? वेक्टर सम होगा। ये acceleration और ये acceleration दोनों को मिलाकर पैरेललोग्राम बना लिए और दोनों का वेक्टर सम क्या होगा? ये वाला डायगोनल होगा। ये हो गया टोटल acceleration ए टोटल, और ए टोटल वेलोसिटी से एंगल कितना बना रहा है? थीटा, थीटा बना रहा है। यहाँ थीटा क्या है? 90 डिग्री से कम है, तो थीटा 90 से कम हो सकता है। क्या जीरो हो सकता है? थीटा जीरो हो सकता है कि नहीं हो सकता? थीटा जीरो होने का मतलब कि टोटल acceleration केवल इधर हो जाए, केवल इधर होने का मतलब एन जीरो हो जाए, तो थीटा का वैल्यू जीरो कभी भी नहीं हो सकता है। Theta can not be zero. Theta zero होने का मतलब क्या हुआ? थीटा जीरो होने का मतलब टोटल acceleration वेलोसिटी की तरफ हो जाए, लेकिन वेलोसिटी की तरफ केवल acceleration नहीं हो सकता है, तो नॉर्मल तो होना ही है। तो नॉर्मल है तो हमेशा ये जीरो से बड़ा होगा। हो सकता है कि एन बहुत छोटा हो, एन का वैल्यू बहुत छोटा हो तो थीटा जीरो से थोड़ा सा ही बड़ा होगा, लेकिन जीरो तो एकदम नहीं हो सकता है, तो जीरो नहीं हो सकता है। अब जीरो से ज़्यादा हो सकता है, थीटा हमेशा क्या होगा? जीरो से ज़्यादा होगा। अब ये कहाँ तक जा सकता है? तो देखो ये टोटल acceleration एन हो जाए तो 90 तक जा सकता है। अब अगर मान लो कि स्पीड को कोई कम कर रहा है, अगर मान लेते हैं कि स्पीड डिक्रीजिंग है, अगर स्पीड मान लेते हैं डिक्रीजिंग है, अगर मान लो कि इसका स्पीड, इसके पास जो स्पीड है वो इस डायरेक्शन में है, लेकिन वो स्पीड क्या हो रहा है? डिक्रीज कर रहा है।
डिक्रीजिंग, तो acceleration उसके अपोजिट होगा, acceleration ए टी इधर होगा, लेकिन ए एन तो इधर ही होगा, ए एन इधर होगा तो दोनों का रिजल्टेंट, दोनों का रिजल्टेंट पैरेललोग्राम रूल से ये हो जाएगा। तो ये हो गया total acceleration A total, A total और वेलोसिटी बीच में एंगल क्या हो गया, 90 से बड़ा हो गया। क्या ये 180 हो सकता है? 180 होने का मतलब केवल यही acceleration बचे, केवल यही बचे मतलब एन जीरो हो जाए, एन कभी जीरो नहीं हो सकता क्योंकि भी तो है ही, यानी कि 180 भी नहीं हो सकता। तो थीटा क्या क्या नहीं हो सकता है, theta can not be zero, theta can not be 180। तो जीरो से 180 के बीच में, जीरो और 180 को छोड़ के, इसलिए ऑप्शन देखो कौन सा मैच कर रहा है, सी ऑप्शन, केवल सी ऑप्शन, ठीक है। तो जीरो से 180 के बीच में एक्सक्लूडिंग जीरो एंड 180, जीरो 180 को छोड़ के बाकी सब एंगल हो सकता है, लेकिन जीरो 180 नहीं हो सकता। तो ये ऑप्शन भी क्या होगा, सही होगा। जो सी तुम केवल बोले ये भी बोलना चाहिए था, तो केवल डी या केवल सी सही नहीं माना जाएगा, तुमको सी और डी दोनों ना बोलना पड़ेगा। 180 नहीं हो सकता है ना, ये बराबर है क्या, इक्वल है तो यहाँ पर इक्वल नहीं ना था, जीरो नहीं हो सकता है क्या, थीटा जीरो हो सकता है क्या, नहीं ना, तो गलत, ओ सॉरी सॉरी, ये अब सही हुआ, अच्छा अब सही हुआ। अब जाकर ये जीरो था, बराबर था, तो नॉट इक्वल टू, तो अब जाकर के सी और डी दोनों ऑप्शन सी हो जाएगा। तो circular motion में आज हम लोग केवल बेसिक कॉन्सेप्ट डिस्कस किए, समझे सबको ही? क्या समझे? आज हम लोग सेंट्रीपिटल acceleration और tangential acceleration के बारे में जाने। शुरुआत का थोड़ा चैप्टर है, फ्रिक्शन इतना बड़ा ही है, सबको एक मिनट सब ध्यान कोई नहीं देता है बात, तुरंत बिजी हो जाते हो। फोकस फोकस। सभी लोग circular motion का शुरू का पांच छह क्वेश्चन एच सी वर्मा से ट्राई करके आएंगे। अगले क्लास में सबको ही कुछ देख कर आएंगे। Solve example, motion of a pendulum, motion of, motion of a bucket filled with water in a vertical circle, ये सब देख करके आना है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।